Hello everyone, welcome to Vedh Academy. So sorry for being late, मैं बहुत लेट पोस्ट कर रही हूँ, आई नो, बिकॉज कुछ दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं है। जैसे जैसे मुझे टाइम मिल रहा है वैसे वैसे मैं चैप्टर कवर अप करने की कोशिश कर रही हूँ। आज हम करने वाले हैं क्लास 7 का nso olympiad workbook solve और आज हम करने वाले हैं Chapter 3। तो हर दिन मैं बैक टू बैक अप वीडियो डालने वाली हूँ। सो, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए और हर दिन चैनल पे विजिट करके हर दिन अपने सिलेबस से रिलेटेड नए वीडियोस देखिए। और जो भी डाउट होता है मुझे कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कीजिए। ओके, तो आज हम करने वाले हैं हीट चैप्टर, Chapter 3, और इसमें टोटल 20 क्वेश्चन है, लेकिन हम दो पार्ट में इसे सॉल्व करेंगे, अदरवाइज हमारा वीडियो बहुत ही बोरिंग और लेंदी हो जाएगा। तो चलिए one by one question solve करते हैं। पार्ट 1 में हम 10 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एंड पार्ट 2 में हम अदर 10 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 1 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में क्या बोला है आपको? On the basis, on the basis of shown activity answer the following question. Thumb tracks are stuck to a metal rod with wax and light and lighted candle is kept below the rod as the shown in the diagram. तो यहाँ पे जो आपको डायग्राम दिया गया है, ये जो है ये मेटल रॉड है, ठीक है, और ये जो आपको दिख रहा है ये लाइन वाला, तो ये आपका वैक्स है, और ये उसके नीचे जो वैक्स के हेल्प से जो मेटल के साथ इसे चिपकाया गया है, ये क्या है, ये आपका आ, क्या बोलते हैं आप उसे, छोटी छोटी काटियाँ आप बोल सकते हो, मीन्स, तो ये वो है पिन, आप पिन भी कह सकते हो इसे। तो यहाँ पे थंब ट्रैक्स बोला गया है इसे, तो ये इसे स्टिक किया गया है। अब यहाँ पे क्या कर दिया गया है, कैंडल एक ब्लॉक मतलब जला के वहाँ पे रख दिया है। तो जाहिर सी बात है जब ये मेटल है तो जब ये मेटल है तो हीट क्या होगा, जब हीट यहाँ से इस मेटल को लगेगी तो क्या होगी, हीट जो है पूरी हर जगह ट्रांसफ़र होगी, हीट यहाँ से ट्रांसफ़र होना स्टार्ट होगी और ये ट्रांसफ़र होते होते तक एंड तक जाएगी, मतलब पूरा एंड तक वो क्या करेगी, उसे हीट करेगी, गर्म करेगी, राइट। तो मेटल यहाँ पे गर्म होगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे हम ऑप्शंस पढ़ लेते हैं कि यहाँ पे ऑप्शंस आपको क्या बोला है। ऑप्शंस में आपको बोला है which one of the metal of the thumb will fall the metal rod first. तो यहाँ पे आपको पूछा है कौन सा थंब ट्रैक जो है वो सबसे पहले गिरेगा। तो हमें पता है जब मोमबत्ती यहाँ है तो उसका सबसे पहला जो थंब ट्रैक है वो नंबर पी है, है कि नहीं। तो सबसे पहले फॉल डाउन कौन सा होगा, नंबर पी ही होगा। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या बोला है, क्वेश्चन नंबर टू में बोला है what does this experiment illustrate. तो इस एक्सपेरिमेंट से आपको क्या समझ में आता है? Wax metal easily, uh, wax melts easily, क्या वैक्स बहुत जल्दी इजीली मेल्ट हो जाता है, या the candle flame conduct heat, जो कैंडल का फ्लेम है उसकी वजह से हीट कंडक्ट हुआ है, या the thumbnail expand when heated, तो थंब ट्रैक जो है वो एक्सपैंड होने की वजह से, अ, जब जब गर्म हुआ वो एक्सपैंड होने के व-, एक्सपैंड हो रहा है ये दिखा रहा है इसमें। या ऑप्शन नंबर डी में बोला है heat get transfer from the hot part of a body to the cold part. तो मैंने भी आपको वही कहा, मेटल के नीचे अगर फ्लेम है तो वो हीट क्या होगा, ट्रांसफर होगा at the end of the rod तक, if the body is conducted of heat. अगर बॉडी में हीट कंडक्टेड होगा तो क्या होगा, वो मेटल के थ्रू क्या करेगा, हर जगह पे हीट ट्रांसफर करेगा। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोला है, when you heat a system its temperature, जब भी आप कोई सिस्टम को हीट करोगे तो उसका टेम्परेचर क्या होगा, तो ऑलवेज इंक्रीजेस या हमेशा इंक्रीज होगा, या समटाइम डिक्रीजेस, कभी-कभी कम हो जाएगा, मे स्टे द सेम और always goes up and down depending on the heat. तो हमेशा याद रखिए जब भी आप किसी चीज़ को, आप किसी में भी हीट ऐड कर रहे हैं, आप किसी में भी हीट ऐड कर रहे हैं तो उसकी जो सिस्टम है हीट, जब भी कोई एक सिस्टम को आप हीट दे रहे हैं, when you heat a system it time its temperature may stay the same. एक वक्त के बाद उसका टेम्परेचर क्या रहेगा, सेम रहेगा। समझ में आया? जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बता देती हूँ, अगर पानी गर्म कर रहे हो तो पानी गर्म कर रहे हो तो उसका टेम्परेचर कब तक राइज होगा, जब तक हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक नहीं पहुँच जाता। जब वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाएगा तो उसका टेम्परेचर क्या रहेगा, सेम रहेगा। समझ में आया? चलिए ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में बोला है the hot liquid is poured into a test tube. तो एक गर्म लिक्विड जो है वो टेस्ट ट्यूब में पोर किया गया है। ठीक है, the hot liquid is poured in the test tube. The figure show the temperature. Figure यहाँ पे क्या दिखा रहा है, the temperature of the content of a test tube changes. ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं, देखते हैं क्या दिया है। With time what is the physical state, वक्त के साथ इसका फिजिकल स्टेट क्या है ये बोला है। With time what is the physical state of the contents of a test tube at eight minute. तो एट मिनट में आपको क्या बोला है, क्या है इसका कंटेंट क्या है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं ये आपको टेम्परेचर दे दिया गया है, यहाँ पे आपको टाइम दे दिया गया है। ठीक है, अब यहाँ पे ऑप्शन में बोला है mixture of a liquid and vapour, या mixture of a liquid and solid, liquid, uh, liquid और सॉलिड। तो यहाँ पे आप ध्यान दे सकते हैं, जब भी लिक्विड पोर किया गया है टेस्ट ट्यूब में, 4 में जाने के बाद जब वो 4 मिनट में पहुँचा है, 4 से लेके वो 10 तक क्या है, स्टेबल है, इसमें कोई चेंजेस नहीं आई है इसके फिजिकल स्टेट में। इट मीन्स ऐसा हो सकता है कि ये यहाँ से यहाँ तक किसमें कन्वर्ट हो चुका है, लिक्विड से सॉलिड में कन्वर्ट हो चुका है। ठीक है, तो mixture of a liquid can be converted into a solid, हम ये मान सकते हैं। तो option B will be the correct answer. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में बोला है a pot of water is put to boil on a stove. तो एक पोट है जिसे वो पूरी तरीके से फुल करके क्या किया गया है, बॉयल करने के लिए स्टोव में रखा गया है। Which one of the graph correctly shows the correct variation in temperature over time? कौन सा ग्राफ जो है वो आपको करेक्टली वेरिएशंस बता रहा है। मैंने ये चीज़, ये चीज़ आपको पहले भी बोला था कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फुल ऑफ वाटर बोला गया है, कोई और चीज़ नहीं है। तो वाटर कब तक बॉयल होती है, जब तक वो 100 डिग्री सेल्सियस तक नहीं जाती है तब तक उसका टेम्परेचर क्या होता है, राइज होता है। जब वो 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाती है तो उसका टेम्परेचर क्या रहता है, सेम रहता है, टेम्परेचर राइज नहीं होता है। तो यहाँ पे वही चीज़ दिखाया गया है ऑप्शन ए में, टेम्परेचर राइज हुआ है और एक वक्त के बाद वो टेम्परेचर क्या है, स्टेबल है। यहाँ पे टेम्परेचर डाउन होते हुए दिखाया गया है, तो डाउन नहीं होता है। जब भी हीटिंग प्रोसेस होती है तो टेम्परेचर क्या होता है, अप होता है। अब यहाँ पे आपको कंटिन्यूअसली ये अप ही दिखा रहा है और यहाँ पे तो वेरिएशन दिखा रहा है, कभी नीचे कभी ऊपर कभी नीचे। तो यहाँ पे इसका सही ऑप्शन क्या होगा, यहाँ पे ये पूछा है। तो इसका सही ऑप्शन होगा option number A will be the correct answer है, क्योंकि एक वक्त के बाद टेम्परेचर क्या हुआ है, स्टेबल हो गया है। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में आपको बोला है bimetallic strip made up of two different metal, two different metal बोला है। तो एक स्ट्रिप बनाया गया है जो अलग-अलग धातु से बने हुए हैं, जॉइंट टुगेदर, तो दोनों को ही मिला के join together and works on the principle of, तो वो किस प्रिंसिपल पे वर्क करेगा। Unequal, unequal expansion of solid, solid का अनएक्सपेंशन, अनइक्वल एक्सपेंशन होगा, बढ़ेगा। Unexpansion contraction of solid, equal expansion of solid, equally वो एक्सपैंड होगा और कॉन्ट्रैक्ट होगा, नहीं एक्सपैंड होगा सिर्फ बोला है, बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पे सोचने वाली बात ये है कि जब भी कोई अलग-अलग, दो अलग-अलग मेटल है तो उसके एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन दोनों ही होता है उसमें, और दोनों होता है तो क-, कोई कोई चीज़ बहुत जल्दी गर्म हो जाती है, राइट, एंड कोई कोई चीज़ को गर्म होने में टाइम लगता है। तो वो अगर एक चीज़ एक्सपैंड हो रही है तो दूसरा चीज़ भी एक्सपैंड तुरंत होगा ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो अनइक्वल एक्सपेंशन होगा, अनइक्वल कॉन्ट्रैक्शन, अ, कॉन्ट्रैक्शन होगा। कोई कोई चीज़ बहुत जल्दी ही गर्म होते ही साथ ही कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है और कोई कोई चीज़ को बहुत टाइम लगता है। तो इसीलिए unequal expansion and unequal contraction होगा। तो इसका सही ऑप्शन होगा option number D. Okay, hopes आपको ये समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट पेज करते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन दिया है। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोला है arrange the following step in a sequential. आपको यहाँ पे सिक्वेंशियली इसे अरेंज करना है। Order to explain the formation of a convectional current through the ventilation. तो convectional current through the ventilation, तो हम सबसे पहले ये सेंटेंस पढ़ लेते हैं। ये सेंटेंस क्या दिया गया है। पी में बोला गया है hot air passes out, hot air passes out through the ventilators and create a low pressure region in the room. तो रीजन में जो भी रूम है उसमें अगर हॉट एयर है तो वो क्या हो जाएगा, पासेस आउट हो जाएगा वेंटिलेटर से एंड वहाँ पे लो प्रेशर, प्रेशर रीजन बनेगा। अब ऑप्शन टू में बोला है the room are provided with ventilator at the top. तो जो रूम होते हैं उसको प्रोवाइडेड होते हैं वेंटिलेटर। आपके घर में भी वो प्रोवाइडेड वेंटिलेटर्स होंगे। अगर वेंटिलेटर नहीं है एट द टॉप में तो आप देख रहे होंगे कि आपके घर के ना जो दीवार है उसके एक साइड में कहीं पे तो ऐसे छोटी सी खिड़की होगी जिसमें छोटे-छोटे होल्स होंगे, तो उसे आप वेंटिलेटर कह सकते हैं एट द टॉप। ठीक है। Hot air in the room is less denser. Hot air अगर रूम में है तो वो लेस डेंसर होगा और वो बहुत जल्दी ही राइज अप हो जाएगा। तो ये हम भी जानते हैं। आपने सी ब्रिज, लैंड ब्रिज के बारे में पढ़ा होगा क्लास में, तो आपको पता होगा जब भी हवा क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है, तो वो राइज अप हो जाती है, बहुत ही हल्की हो जाती है। और the cold air enters the room, और कोल्ड एयर रूम के अंदर आते हैं through the windows form high pressure to the low pressure region. Low pressure region में हाई प्रेशर रीजन कन्वर्ट होता है। ठीक है, फिर वो गर्म होता है, फिर लेस डेंसर होता है और फिर से वो राइज अप हो जाता है और वहाँ पे क्या एंटर कर जाता है, कोल्ड एयर एंटर कर जाता है। तो इसे हम सिस्टमैटिक कैसे लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे ये बोला है। तो सबसे पहले हम क्या पूछेंगे, क्या बो-, लिखेंगे, सबसे पहला होगा हमारा the room are provided with the ventilator at the top. ठीक है, फिर उसके बाद क्या होगा, hot air in the air, hot air in the room is less denser and it rises up. फिर क्या होगा, hot air passes out through the ventilator, ventilator से वो पासेस आउट हो जाएँगे and create a low region in the room. The cold air enter, अब कोल्ड एयर एंटर करेगा और enter, enter in the room through windows form high pressure to the to the low pressure region. तो देखिए इसका सही ऑप्शन क्या है, तो इसका सही ऑप्शन है option number B will be the, sorry, option number B will be the correct answer. Okay, let's do the question number 8। Question number 8 में आपको बोला है a faculty, a faculty thermometer, a faculty thermometer reads freezing point and a boiling, boiling of a liquid as minus 5 degree Celsius and 95 degree Celsius respectively on the Celsius scale. What is the correct value of a thermometer when it reads 60 degree Celsius on the faculty thermometer? ठीक है, तब यहाँ पे क्या बोला है, एक फैकल्टी थर्मोमीटर है जिसका फ्रीजिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट बताया है। फ्रीजिंग पॉइंट कितना है, minus five degree Celsius and boiling point क्या है, mine, uh, sorry, 95 degree Celsius. तो what is the correct value, तो आपको यहाँ पे करेक्ट वैल्यू फाइंड करना है with the, with the temperature, with the temperature when it read, जब वो रीड करेगी 65 degree Celsius in the, on the faculty thermometer. Faculty thermometer में अगर वो 60 डिग्री सेल्सियस है तो फिर वहाँ पे वो कितनी डिग्री सेल्सियस वहाँ पे दिखाया जाएगा, आपको यहाँ पे ये पूछा है। तो मान लीजिए कि हम x ले लेते हैं अपना, अ, जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था आपको, फॉर ऑल टेम्परेचर स्केल के लिए हम यहाँ पे x ले लेते हैं कांस्टेंट। ओके, यहाँ पे लोअर फिक्स्ड पॉइंट कितना बताया था, लोअर फिक्स्ड पॉइंट बताया था माइनस फाइव, ठीक है। यहाँ पे अपर फिक्स्ड पॉइंट, अ, पॉइंट आपको कितना बताया था, अपर फिक्स्ड, अ, अपर फिक्स्ड पॉइंट आपको बताया था 95, ठीक है, माइनस लोअर फिक्स्ड पॉइंट। तो चलिए अप्लाई करते हैं, यहाँ पे अप्लाई करके लिखना स्टार्ट करते हैं। X माइनस माइनस का क्या होगा, लोअर फिक्स्ड पॉइंट, फिर upper fixed point, upper fixed point minus lower fixed point. तो यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो हमें x यहाँ पे क्या लेना है, 60 लेना है, क्योंकि वहाँ पे 60 दिया गया है। तो 60 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस 5, एंड 95 माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस 5। तो ये कितना हो जाएगा, 65 degree Celsius by 100 degree, by 100, sorry 65 by 100 degree होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, 65 डिग्री सेल्सियस आएगा। ओके, तो इसका सही आंसर आएगा sixty, 65 degree Celsius will be the correct answer. Okay, let's do the question number 9। Question number 9 में आपको बोला है read the given statement and select the correct option. Statement 1 में बोला है snow is better heat insulator than ice.
और स्टेटमेंट टू में बोला है snow contain larger number of air pocket which prevent the heat flow through it by the convection process. तो आप सबसे पहले ये जान लो, आप बोलेंगे अरे ये क्या है, स्नो और आइस तो एक ही होता है। तो नहीं, स्नो मतलब ये होता है जो प्रिटी सॉरी आपकी इवापोरेशन जब कंडेंस हो जाती है, जब आपके इवापोरेशन में इवापोरेशन जमता है, फॉर एग्जांपल इवापोरेटेड वाटर जैसे कि प्रिसिपिटेशंस, वो जब स्नो में, वो जब कोल्ड होता है, मीन्स जब ठंड हो जाती है तो वो स्नो में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन आइस मतलब कब बोलते हैं आप, जब लिक्विड स्नो में कन्वर्ट हो, सॉरी जब लिक्विड का टेम्परेचर डिक्रीज होने की वजह से जब वो जम जाता है तो उसे हम आइस बोलते हैं। आपके फ्रीज में जो है वो आइस है, लेकिन अगर बारिश के साथ जो गिरेगा तो वो आइस नहीं स्नो होगा। ओके, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो यहाँ पे जो बोला है, जो चीज़ आपको यहाँ पे बताया है, snow is a better heat insulator than ice, ये सही है। And snow contain large amount of air pocket, जो प्रिसिपिटेशंस होते हैं, जो आपको नेचुरल तरीके से जो स्नो मिलता है उसमें बहुत सारे एयर पॉकेट्स होते हैं जिसके वजह से हीट फ्लो नहीं कर पाता इट बाय कन्वेक्शन प्रोसेस। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आपको क्या बोला है, तो यहाँ पे आपको क्या बोला है, both statement one and two are true, सही है, and statement two are is the correct explanation of statement one. ये बात एकदम सही है, स्टेटमेंट वन और टू दोनों ही करेक्ट है, लेकिन बहुत अच्छे से एक्सप्लेन स्टेटमेंट टू को किया गया है, क्योंकि स्टेटमेंट टू में ये बताया गया है कि हीट इंसुलेटर स्नो क्यों हीट इंसुलेटर है better than better heat insulator है आइस से, क्योंकि उसमें छोटे छोटे एयर पॉकेट्स होते हैं। तो विदाउट फर्दर हम दूसरे ऑप्शंस को देके हम इसे करेक्ट कर सकते हैं। Option A will be the correct answer. Okay, let's do the question number ten. Question number ten में आपको क्या दिया है, अ थर्मोफ्लेक्स। अ थर्मोफ्लेक्स आपने देखा होगा या फिर आप यूज भी करते होंगे, थर्मोफ्लेक्स का यूज करते हैं। देखो, a thermoflask is a household item that is used that is used to keep thing warm और cold for a long time. What is the use of a silver wall in the thermoflask? तो आपने देखा होगा या आपको नहीं पता तो मैं बता देती हूँ, ये ना थर्मोफ्लेक्स जो होता है उसके अंदर भी एक ऐसे बॉटल होते हैं जिसके बीच में गैप होता है, और ये गैप जो है उसे आप वैक्यूम भी बोल सकते हैं, मतलब खाली, ठीक है, वैक्यूम है। और ये डबल वॉल्ड ग्लास वेसल्स होते हैं, ठीक है, डबल वॉल्ड ग्लास वेसल्स, और इसे क्रॉक सपोर्ट रहता है, ये ऐसे क्रॉक सपोर्ट होते हैं इसे, ठीक है, ताकि वो इधर उधर ना गिरे, ठीक है। ये आउटर कोस, अ, केस है जो बाहर के तरफ होता है, जिस, अ, जिसे हम हाथ लगा सकते हैं, आउटर केस। वैक्यूम सील होता है यहाँ पे देखिए, एंड ये सिल्वर वॉल्ड होता है। अब ये सिल्वर वॉल्ड क्यों होता है वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, to reduce the flow of heat by conduction, to reduce the flow of heat by conduction, to increase the temperature by convection, convection से उसकी टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए, या to reflect the heat back to reduce radiation, ताकि, या फिर इसलिए कि जो हीट उसमें क्रिएट हुआ है उसको वो रेडिएशन की वजह से रिड्यूस ना कर पाए। To prevent the glass vessels from breaking, glass vessels को ब्रेकिंग करने से बचाने के लिए। तो इसका सही और एकदम करेक्ट आंसर होगा option number C. Why option number C? To reflect the heat back. अगर मान लीजिए आप उसमें कोई गर्म चीज़ डाल रहे हो, तो अगर सिल्वर, अगर सिल्वर वॉल्ड है वो, तो उससे क्या होगा, वो उसका जो टेम्परेचर है वो उसे फॉल ऑफ नहीं होने देगा। जब भी वो उसका हीट जो है बाहर की तरफ पुश करेगा, जब भी उसकी हीट जो है वो बाहर की तरफ पुश करेगा, तो वो वैक्यूम होने की वजह से और सिल्वर वॉल्ड होने की वजह से वो फिर से हीट क्या करेगा, अंदर रिफ्लेक्ट करेगा, जिसके वजह से वो जो गर्म चीज़ है वो ज़्यादा देर तक गर्म रह सकती है। समझ में आया? होप सो आपको ये चीज़ बहुत ईजिली समझ में आया हो। नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। प्लीज़ लाइक करना भूल, मत भूलिए। आपको पसंद आया हो तो नाइस एक्सप्लेशन, एक्सप्लेनेशन ज़रूर बोलिए, थम्स अप दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। तब तक के लिए स्टे ट्यून एंड बाय।